नमस्कार, मैं हूं वरुण सिंह और आप देख रहे हैं Square Feat India का यूट्यूब चैनल। एक बुरी खबर है। खबर ये कि हो सकता है कि रियल एस्टेट के कीमतें यानी घरों की कीमतें बढ़ जाएं। ये मैं नहीं कह रहा, दरअसल ये कह रहे हैं रियल एस्टेट में काम करने वाले डेवलपर्स, बिल्डर्स। हाल ही में क्रेडाई ने एक स्टेटमेंट जारी किया था कि 10 से 15 प्रतिशत कीमतें बढ़ सकती हैं। और कारण क्या है? कारण है, उनका कहना है कि जो रॉ मटेरियल्स हैं, यानी जो कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल आने वाले सीमेंट, स्टील, बाकी जो प्लास्टिक की चीज़ें हैं, प्लस ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस, क्योंकि पेट्रोल की कीमतें भी बढ़ी हुई हैं, इन सब चीज़ों की वजह से जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल है, जो घर बनाने में काम करता है, उनकी कीमतें बहुत बढ़ गई हैं। चाहे सीमेंट हो या मैंने पहले भी कहा कि स्टील, एल्युमिनियम, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो घर बनाते वक्त काम आती हैं। और इन सब की कीमतें वो कह रहे हैं कि जनवरी 2020 से ही बढ़ रही हैं, यानी लॉकडाउन के दरमियान भी ये कीमतों में कोई कमी नहीं आई थी। उसके अलावा जो सबसे अहम और महत्वपूर्ण चीज़ है कि शॉर्टेज ऑफ लेबर भी बहुत है। दरअसल लॉकडाउन के वक्त बहुत सारे लेबर्स अपने अपने घरों के लिए लौट गए थे, क्योंकि लॉकडाउन जब लगा था तब यहाँ कोई काम ज़्यादातर नहीं चल रहा था और लोगों को इस चीज़ की भी गारंटी नहीं थी कि कब खुलेंगे मार्केट या वापस से दोबारा कब उनके पास काम होंगे। इसलिए बहुत से लोग अपने घरों की तरफ लौट गए थे और अब जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री है उसमें कहीं ना कहीं शॉर्टेज ऑफ लेबर का भी एक बड़ा अहम किरदार हो रहा है कि शॉर्टेज ऑफ लेबर की वजह से घरों की कीमतों में इजाफा हो सकता है, क्योंकि जो हैं वो महंगे पड़ रहे हैं और उनके लिए भी बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ रही है, चाहे वो उनका रख रखाव हो या बहुत सारे जगहों पर जो लेबर्स हैं वो वहीं साइट पर रह रहे हैं तो उनके बाकी इंतज़ामात भी करने पड़ते हैं। तो इजाफा जो है वो रियल एस्टेट के प्राइजेस में होने वाले है, ऐसा डेवलपर्स, डेवलपर बॉडी और बिल्डर्स कह रहे हैं। और उन्होंने, जैसे पहले भी मैंने बताया आपको कि उन्होंने जो कहा है कि रॉ मटेरियल्स, जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स लगते हैं, वो सबसे बड़ा कारण है, क्योंकि उसमें बहुत बड़ा एक बढ़ोतरी हुई है उन कीमतों में जो मटेरियल्स बिल्डर्स इस्तेमाल करते हैं। तो इजाफा 10 से 15 प्रतिशत तक हो सकता है, प्राइसेस बढ़ सकती हैं, इस तरीके के संकेत दिए हैं। हालांकि अगर बात करें तो रियल एस्टेट पिछले कुछ दिनों से बहुत अच्छा कर रहा है। अगर मैं मुंबई की बात करूं तो अक्टूबर महीने में ही इतना रियल एस्टेट बिका और दिसंबर तो आने वाला है, नवंबर अभी चल रहा है और दिवाली के वक्त भी बहुत अच्छे सेल्स हुए थे। तो रियल एस्टेट में पैसे आ चुके हैं, पर जो उनका कहना है कि इतने सालों से, कुछ सालों से खास करके जब से डीमोनेटाइजेशन हुआ है तब से बहुत सारे बिल्डरों ने रेट नहीं बढ़ाए थे और रेट नहीं बढ़ाने के लिए उन्होंने ये कारण दिया था कि वो चाहते थे कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा घर खरीदें, पर अब वही बिल्डर्स का कहना है कि अब उनके प्रॉफिट और लॉस के ऊपर बहुत बड़ा संकट आ रहा है और रेट बढ़ाना उनकी मजबूरी हो रही है और इस कारण वो रेट शायद बढ़ा दें। तो रियल एस्टेट रेट्स यानी घरों की कीमतें 10 से 15 प्रतिशत तक बिल्डर्स कह रहे हैं कि बढ़ेंगे। वो अब कितना बढ़ता है, किस एरिया में कितना बढ़ता है, वो तो आगे समय ही बताएगा, पर रियल एस्टेट के प्राइसेस शायद ऊपर जा सकती हैं। Square Feat India dot com ये एक Real estate news वेबसाइट है और ये Square Feat India का यूट्यूब चैनल है। हम हमारे चैनल और हमारे वेबसाइट के ज़रिए आप तक रियल एस्टेट जगत से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। आप ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे website Square Feat India dot com पर विजिट भी कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।